अध्याय छह। पुरुष rubber band की तरह होते हैं। पुरुष rubber band की तरह होते हैं। जब वे दूर जाते हैं तो rubber band की तरह उनके दूर जाने की भी एक सीमा होती है। वे अपने आप को जितना दूर खींच सकते हैं उतना खींच लेते हैं और फिर तेजी से अपनी पुरानी अवस्था में आपके करीब लौट आते हैं। पुरुषों की अंतरंगता के चक्र को समझने के लिए rubber band की तुलना आदर्श है। यह चक्र है करीब आना, दूर जाना और फिर दोबारा करीब आना। ज़्यादातर महिलाओं को इस बात से हैरानी होती है कि वे प्रेम में पुरुष कई बार अपने आप को दूर खींच लेते हैं, परंतु कुछ समय बाद दोबारा उनके करीब आ जाते हैं। यह पुरुषों का स्वभाव होता है। वह ऐसा जानबूझकर नहीं करते, ऐसा अपने आप होता है। इनमें न तो पुरुष की कोई गलती है और न ही महिला की। यह तो एक स्वाभाविक चक्र है। जब पुरुष अपने आप को दूर खींच लेते हैं तो महिला इसका गलत मतलब निकाल लेती है। महिलाएं जब पुरुषों से दूर जाती हैं तो ऐसा तब होता है जब उनका पुरुष पर से विश्वास उठ जाता है, जब वे आहत होती हैं और उन्हें दोबारा चोट पहुंचने का अंदेशा होता है, या वे पुरुष से निराश हो जाती हैं क्योंकि उनसे कोई गलती की है। पुरुष इन कारणों से तो अपने आप को दूर खींचता ही है, परंतु चाहे महिला की गलती हो न हो फिर भी वह ऐसा करता है। rubber band की तरह वह अचानक अपने आप को पूरी तरह से दूरी दूर कर लेता है और फिर अपने आप वापस लौट आता है। पुरुष इसलिए भावनात्मक रूप से दूर जाता है क्योंकि वह स्वतंत्रता की अपनी आवश्यकता की पूर्ति करता है। अलग होने और दूर जाने के बाद ही उसे यह एहसास होता है कि उसे प्रेम और अंतरंगता की कितनी ज़रूरत है और उसके लिए यह चीज़ें कितनी मायने रखती है। जब पुरुष दोबारा लौटता है तो वह नए सिरे से अंतरंगता शुरू नहीं करता, बल्कि उसी बिंदु से अंतरंगता बढ़ाता है जहां से वह दूर हुआ था। हर महिला को पुरुष के बारे में यह पता होना चाहिए। अगर पुरुषों के अंतरंगता चक्र को समझ लिया जाए तो इससे संबंध सुखद रह सकते हैं, परंतु अगर इसे ठीक से न समझा जाए तो अनावश्यक समस्याएं उत्पन्न होती है। एक उदाहरण देखें। मैगी परेशान और तनावग्रस्त थी। वह छह महीनों से अपने बॉयफ्रेंड जेफ के साथ डेटिंग पर जा रही थी। सब कुछ बहुत रोमांटिक था, परंतु तभी बिना किसी कारण से जेफ भावनात्मक रूप से उससे दूर होने लगा। मैगी इसका कारण नहीं समझ पाई। वह सोचने लगी कि उसने उससे क्या गलती हुई थी जिस वजह से वह दूर जा रहा है। जब जेफ उससे दूर होने लगा तो मैगी ने उसके इसे अपनी व्यक्तिगत गलती माना, इसलिए वह अपनी गलती सुधार कर रिश्तों को एक बार फिर से प्रगाढ़ बनाने की कोशिश करती रही, परंतु वह जितना करीब गई जेफ उससे उतना ही दूर होता गया। मेरे सेमिनार में भाग लेने के बाद मैगी को राहत मिली। उसने यह समझ लिया कि जेफ के दूर जाने का यह कारण नहीं है कि उससे कोई गलती हुई है। कई महीनों बाद मैगी ने मुझे बताया कि जेफ के साथ उसकी सगाई हो चुकी है। मैगी ने वह रहस्य जान लिया था जो बहुत कम महिलाएं जान पाती हैं। मैगी ने यह समझ लिया था कि पुरुष के दूर जाने जाते समय वह जितना करीब जाने की कोशिश करेगी, समस्या उतनी ही बढ़ती जाएगी। दोबारा करीब आने के लिए पुरुष को पूरी दूरी तक जाना होता है, तभी उसे अपने प्रेम के महत्व और महिला की ज़रूरत का अंदाज़ा होता है। अगर मैगी उसे दूर नहीं जाने देती तो शायद वह उसके पास कभी लौटकर नहीं आया होता। अंतरंगता बढ़ाने के प्रयास में वह अंतरंगता की सारी भावनाएँ समाप्त कर देती। जब rubber band को खींचा जाता है तो इसके खींचने की एक सीमा होती है। मेरे हाथ में जो rubber band है वह बारह इंच तक खींच सकता है। अगर इसे बारह इंच तक खींचा जाए तो यह इससे आगे नहीं जा सकता। इसे वापस लौटना ही होगा और जब वह वापस लौटेगा तो वह पूरी शक्ति और नई ऊर्जा के साथ लौटेगा। इसी तरह पुरुष को भी पूरी दूरी तक जाना होगा होता है और वह भी पूरी शक्ति और नई ऊर्जा के साथ लौटता है। महिलाओं को यह बात कभी नहीं भूलनी चाहिए कि दूर जाना पुरुषों के करीब आने के लिए बहुत ज़रूरी है, परंतु साथ ही पुरुषों को भी यह समझना चाहिए कि उनके दूर जाने से कई बार महिलाओं को चोट पहुँचती है, इसलिए उनके दोबारा करीब आने पर महिलाओं को उनके साथ पुरानी अंतरंगता स्थापित करने में थोड़ा वक्त लग सकता है। पुरुष दूर क्यों जाते हैं? पुरुष इसलिए दूर जाते हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि ज़्यादा अंतरंगता के कारण वे अपनी स्वतंत्रता खो रहे हैं। कई पुरुष कहते हैं, मुझे थोड़ा स्पेस चाहिए या मैं कुछ समय अकेला रहना चाहता हूँ। कारण जो भी हो, रिश्ते में दूर जाना पुरुष की महत्वपूर्ण आवश्यकता है, जिसके बिना उसका काम नहीं चल सकता, चाहे रिश्ता कितना ही मधुर क्यों न हो। पुरुष कुछ समय के लिए दूर जाने की आवश्यकता अनुभव करते हैं क्योंकि वे आत्मनिर्भर होना चाहते हैं और किसी दूसरे पर निर्भर नहीं रहना चाहते। जब दूर जाकर उन्हें समझ में आता है कि वे आत्मनिर्भर रहते हुए ही प्रेम और अंतरंगता हासिल कर सकते हैं तो वे अपने आप वापस लौट आते हैं। महिलाएँ क्यों घबरा जाती है? महिला को यह लगता है कि उससे कोई ना कोई गलती हुई है जिसकी वजह से पुरुष उससे दूर चला गया है। वह यह भी सोचती है कि शायद पुरुष यह चाहता है कि महिला अंतरंगता बढ़ाने की पहल करे। उसे डर होता है कि पुरुष कभी वापस लौटकर नहीं आएगा। इसके अलावा चूँकि महिला यह नहीं जानती कि वह दूर क्यों गया है, इसलिए वह उसे वापस करीब लाने के लिए कुछ कर भी नहीं सकती। वह नहीं जानती है कि यह पुरुष के अंतरंगता चक्र का एक हिस्सा है। जब महिला पुरुष से इसकी वजह पूछती है तो पुरुष बता नहीं पाता, क्योंकि वह खुद भी इसकी वजह नहीं जानता, परंतु वह उससे दूर होता जाता है। अगर पुरुष और महिला दोनों ही पुरुष के अंतरंगता चक्र को समझ ले और यह जान ले कि पुरुष rubber band की तरह होते हैं तो उनकी परेशानी काफ़ी कम हो जाएगी और उनका अंतरंग जीवन सुखद हो जाएगा। क्या होता है जब पुरुष दूर नहीं जा पाते? लीजा और जिम की शादी को दो साल हो चुके हैं। वे हर काम इकट्ठे करते हैं। वे कभी अलग नहीं रहे। कुछ समय बाद जिम चिड़चिड़ा, निष्क्रिय और मूडी हो गया। लीजा ने मुझे बताया, जब अब उसके साथ रहना मज़ेदार नहीं रह गया है। मैंने उसे खुश करने की हर तरह की कोशिश की, परंतु कोई फ़ायदा नहीं। मैं चाहती हूँ कि वह साथ साथ जीवन का आनंद ले।
रेस्टोरेंट जाए, शॉपिंग करें, यात्रा करें, नाटक देखने जाए, पार्टियों में जाए, परंतु वह कुछ भी नहीं करना चाहता है। अब हम सिर्फ टीवी देखते हैं, खाते हैं और सोते हैं और नौकरियाँ करते हैं। मैं उससे प्रेम की करने की कोशिश तो करती हूँ, परंतु मैं गुस्सा भी हूँ। वह पहले इतना आकर्षक और रोमांटिक हुआ करता था, परंतु अब वह बहुत बोरिंग हो गया है। मैं नहीं जानती कि मैं क्या करूँ। वह हिलने को भी तैयार नहीं होता। रबर बैंड का सिद्धांत पता चलने के बाद और पुरुष अंतरंगता चक्र को समझने के बाद लीजा और जिम दोनों ही समझ में दोनों को ही समझ में आ गया कि समस्या क्या थी। वे अपना सारा समय इकट्ठा गुजार रहे थे। उन्हें थोड़ा दूर रहने की ज़रूरत थी। जब कोई आदमी बहुत करीब आ जाता है तो वह अपने आप को वापस नहीं खींच पाता, तो वह मूडी और चिड़चिड़ा हो जाता है। जिम ने यह नहीं सीखा था कि वह अपने आप को दूर कैसे खींचे। अकेले समय बिताने में उसे अपराध बोध का अनुभव होता था। उसे लगता था कि उसे सारा समय अपनी पत्नी के साथ बिताना चाहिए। लीजा भी यह यही सोचती थी कि उसे हर काम इकट्ठे करना चाहिए। मैंने लीजा से पूछा कि वह जिम के साथ इतना ज़्यादा समय क्यों बिताती थी। लीजा ने जवाब दिया, मुझे यह डर था कि अगर मैं अकेले कहीं जाऊँगी तो जिम को अच्छा नहीं लगेगा। एक बार मैं अकेली शॉपिंग करने गई थी और मैंने लौटकर देखा तो जिम बहुत दुखी था। जिम ने कहा, मुझे वह दिन अच्छी तरह याद है। मैं तुम्हें लेकर दुखी नहीं था। उस दिन मुझे बिजनेस में घाटा हुआ था। मुझे याद है कि घर में अकेले रहने में मुझे कितना अच्छा लग रहा था। मैंने तुम्हें यह बात इसलिए नहीं बताई क्योंकि मैं तुम्हारा दिल नहीं दुखाना चाहता था। लीजा ने कहा, मैंने सोचा तुम यह पसंद नहीं करते कि मैं तुम्हारे बिना कहीं जाऊं आऊं। पूरी बात समझने के बाद लीजा जिम के बिना आने जाने लगी। जिम को भी थोड़ी स्वतंत्रता और राहत मिली। जिम ने कहा, मैं अब राहत महसूस कर रहा हूँ। पहले तो मुझे ऐसा लगता था कि मैं कुछ कर ही नहीं सकता। लीजा मुझे हमेशा बताया करती थी कि क्या करना चाहिए। वह मुझे सलाह दिया करती थी और मुझसे सवाल भी पूछा करती थी। लीजा ने कहा, मैं यह महसूस करती हूँ कि मैं अपने दुख के लिए उसे जिम्मेदार ठहरा रही थी और उसे दोष दे रही थी। जब मैंने अपनी खुशी की जिम्मेदारी ली तो मैंने यह अनुभव किया कि जिम की ऊर्जा बढ़ गई है और उसका मूड ठीक रहने लगा है। यह किसी चमत्कार से कम नहीं था। अंतरंगता के चक्र की बाधाएँ। महिलाएँ दो तरीकों से अनजाने में ही पुरुष के स्वाभाविक अंतरंगता चक्र में बाधा डालती है। पहला, वह दूर जाता है तो यह तो वह उसका पीछा कर करके और दूसरा, दूर जाने के लिए उसे सज़ा देकर। पुरुष का पीछा करना। फर्स्ट, शारीरिकी। जब पुरुष दूर जाता है तो वह शारीरिक रूप से उसका पीछा करती है। जब वह दूसरे कमरे में जाता है तो वह पीछे पीछे वहाँ भी पहुँच जाती है। दूसरा, भावनात्मक।
जब वह दूर जाता है तो महिला भावनात्मक रूप से उसका पीछा करती है, वह उसकी चिंता करती रहती है, वह दुखी होती है, वह उसका ज़रूरत से ज़्यादा ध्यान रखती है, वह उसकी मदद करना चाहती है। एक और तरीके से महिला भावनात्मक बाधा खड़ी करती है। वह उसके अकेले रहने की आवश्यकता को पसंद नहीं करती। जब वह दूर जाता है तो महिला उसकी तरफ ऐसे अंदाज में देखती है जैसे उसने कोई गुनाह कर दिया हो। वह अंतरंगता का आग्रह करती है और पुरुष को ऐसा लगता है जैसे उस पर नियंत्रण किया जा रहा हो। तीसरा, मानसिक। वह ऐसे सवाल पूछती है, तुम मेरे साथ ऐसा बर्ताव कैसे कर सकते हो, या तुम्हें दिक्कत क्या है, या तुम क्या तुम्हें इस बात का एहसास नहीं है कि तुम्हारे दूर जाने से मुझे कितना दुख होता है। एक और तरीका यह होता है कि महिला उसे खुश करके वापस अपने करीब लाना चाहती है। वह हर काम को आदर्श तरीके से करना चाहती है ताकि उसे दूर जाने का कोई बहाना न मिले। सज़ा देने के तरीके। पहला, शारीरिक। जब पुरुष दूर रहकर एक बार फिर करीब लौटता है तो महिला उसका तिरस्कार कर देती है। वह उसके साथ सेक्स के लिए तैयार नहीं होती। वह उसे अपना शरीर भी नहीं छूने देती है। वह अपने गुस्से को दिखाने के लिए चीज़ें भी तोड़ फोड़ कर सकती है। भावनात्मक। जब पुरुष लौटता है तो महिला दुखी होती है और उसे दोष देने लगती है। वह अपने आप को नज़रअंदाज करने के लिए उसे माफ़ नहीं करती। जब वह लौटता है तो वह अपनी नाराज़गी को शब्दों, टोन और देखने के अंदाज के माध्यम से जता देती है। तीसरा, मानसिक। जब वह लौटता है तो महिला ठंडी या उदासीन हो जाती है और उसके साथ कोई समझौता नहीं करना चाहती। वह इस बात पर गुस्सा होती है कि वह पहल नहीं कर रहा, उससे बातें नहीं कर रहा। जब किसी पुरुष को दूर जाने के लिए सज़ा मिलती है तो वह दूर जाने से घबराने लगता है, परंतु जब वह दूर नहीं जा पाता तो उसका नतीजा यह होता है कि वह मूडी और चिड़चिड़ा हो जाता है। समझदार पुरुष और महिलाएँ। समझदार पुरुष जानते हैं कि दूर जाना उनकी अंतरंगता के चक्र का हिस्सा है, पर वह यह भी समझते हैं कि उनकी पत्नियाँ या प्रेमिकाओं को इससे परेशानी हो सकती है। ऐसे समय में वह दूर जाए, परंतु महिलाओं को यह तसल्ली देकर कि वह कुछ समय बाद लौट आएँगे और उसके बाद जाने का कारण सिर्फ इतना सा है कि कुछ समय एकांत की ज़रूरत है। समझदार महिला को यह समझ जाना चाहिए कि अंतरंगता के चक्र में बाधाएं नहीं डालनी चाहिए, क्योंकि जितनी बाधाएं डाली जाएंगी पुरुष उतना ही दूर होता जाएगा। इसलिए पुरुष को rubber बैंड की तरह पूरी दूरी तक जाने का मौका देना चाहिए। अपने आप वह एक बार फिर से आपके पास लौट आएगा, पूरी शक्ति और नए उत्साह के साथ।